नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. पूर्वी Ladakh में वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर भारतीय सेना और चीनी पीएलए के बीच सोमवार की शाम करीब 6 बजे झड़प हुई और गोली चली। हालाँकि गोली सिर्फ चेतावनी देने के उद्देश्य से ही चलाई गई। यह घटना रेचिनला में मुखपारी इलाके के पास हुई है। यहाँ चीनी पीएलए ने आक्रामकता दिखाने की कोशिश की थी, जिसके बाद भारत की ओर से जवाबी कार्यवाही की गई। भारतीय सेना और चीनी पीएलए के बीच हुई यह झड़प सोमवार की शाम करीब 6 बजे रेचिनला में मुखपारी इलाके के पास हुई है। शुरू में चीनी पीएलए और भारतीय सेना के बीच का अंतर लगभग 300 से 400 मीटर था, लेकिन फिर चीनी पीएलए की आक्रामकता ने भारतीय सेना को गोली चलाकर चेतावनी देने के लिए मजबूर किया। भारतीय सेना ने एलएसी पार नहीं की है। एलएसी पर तैनात भारतीय सैनिकों को स्थिति के अनुसार चेतावनी के रूप में गोली चलाने के निर्देश दिए गए हैं। हाल ही में चलाई गई गोली सिर्फ चीनी पीएलए को नियंत्रित करने के लिए थी, ताकि वह पहले की तरह आक्रामक ना हो। बता दें कि भारतीय सेना 24 उच्चतम शिखरों पर तैनात है, जहां से एलएसी को नियंत्रित किया जा सकता है। हाल में पैंगोंग लेक दक्षिणी किनारे की कुछ अहम चोटियों पर भारतीय सैनिकों ने अपना नियंत्रण कायम कर लिया है। अब चीन की कोशिश उन महत्वपूर्ण ठिकानों से भारतीय सैनिकों को पीछे करने की है। पिछले तीन महीने से जारी गतिरोध के बीच दोनों देशों के बीच विभिन्न स्तरों पर बातचीत चल रही है। हाल में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रूस में चीन के रक्षा मंत्री से मुलाकात की थी। वहीं सैन्य स्तर पर ब्रिगेड कमांडर लेवल की बातचीत कई दौर तक चल चुकी है, लेकिन चीन की अड़ियल रवैये की वजह से अभी तक कोई ठोस निष्कर्ष नहीं निकला है। धन्यवाद।